PhD course के लिए Munger University में ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें, मोबाइल या कंप्यूटर से, कितनी साल की कोर्स होती है, कितना आपको फी पेमेंट करना पड़ेगा, कौन कौन स्टूडेंट PhD के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किस कॉलेज में आप अप्लाई कर सकते हैं Munger University के अंदर, आइए आज के इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ जानकारी देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बबलू और आप देख रहे हैं maa Lila telecome को। सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं और Munger University का ऑफिशियली वेबसाइट मिलेगी और आपको स्टूडेंट लॉगिन वाला पोर्टल भी मिलेगी, वहां से आप इसे लॉगिन कर सकते हैं। और जैसे आप ऑफिशियली वेबसाइट पर आएंगे तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ क्लोज का बटन मिलेगा, आप इसे क्लोज कर सकते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसका जो कल इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है, कितना पेमेंट करना पड़ेगा, कौन कौन स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकता है, उसके बारे में दिया गया है। सबसे पहले वो जान लेते हैं। तो मैंने यहाँ देख सकते हैं कि ये जो कल ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है वो मैं ओपन कर लिया हूँ और 13/2/2023 का ये एप्लीकेशन है। सबसे पहले दोस्तों PAT 2023 यानी कि PhD admission test 2023 के बारे में बात कर सकते हैं कि कौन स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकता है। ये जो अप्लाई के लिए दिया गया है, सबसे पहले आपका मास्टर डिग्री करना जरूरी होती है, यानी कि जब आप BA, BSc या BCom graduation कर लेते हैं उसके बाद आपको MA करनी पड़ती है, जो 2 साल की कोर्स होती है। MA में यानी कि मास्टर डिग्री में आपका मिनिमम 55 मार्क्स होनी चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो होती है UGC के लिए आपको UGC grade point B grade में होनी चाहिए, यानी 0.7 के अंतर्गत आपको आनी चाहिए। अब इसमें बात करते हैं कि आपको फी कितना पेमेंट करना पड़ेगा। सबसे पहले इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करिएगा, तो जैसे आप इसे नीचे स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ इसका फी का मेंशन किया हुआ है, यानी कि आपको एप्लीकेशन फी 2023 के लिए जो है सो 3000 रुपया रखा गया है। देख सकते हैं कि यहाँ आपका मेंशन किया हुआ है कि 3000 रुपया रखा गया है। अगर आप SC, ST, EBC, PW category में आते हैं तो आपको 2500 पे करना पड़ेगा। ये 2 साल की कोर्स होती है। अब बात करते हैं कि इसमें टेस्ट के लिए क्या अप्लाई करें। इसके जब आपको टेस्ट के लिए देंगे तो आपके लिए फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा, तो अब आपका चयन हो गया तब इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अगर ग्रुप ए 2 ग्रुप में होती है, ग्रुप ए और ग्रुप बी कर करके 40 में रहेगा और 60 नंबर की इसमें क्वेश्चंस रहेगी और फुल पेपर आपको 2 होगी, 2 आवर्स का होगा और पेपर 2 और 1 करके होगी, जिसके लिए 100 मार्क्स का रखा गया है। मेंशन इस तरह से बिलो नीचे में किया गया है। और आपका और एक टॉपिक कौन कौन रहेगा, टॉपिक देख सकते हैं कि इतने टॉपिक से आपका टेस्ट लिया जाएगा और फाइनली मेरिट लिस्ट बनेगा, तब इसमें आप टेस्ट दे सकते हैं। तो बात करते हैं कि अब इसमें ऑनलाइन कैसी करनी है, तो चलिए अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर लिंक दिया हुआ वहां से आप इस तरह आइएगा Munger University के ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो यहां आपको क्लोज बटन मिलेगा, क्लोज बटन मिलेगा, क्लोज बटन मिलेगा, आपको होम पर क्लिक कर लेनी है। जैसे आप देख सकते हैं कि होम पर मैंने क्लिक कर लिया तो यहाँ आपका सेक्शन मिलते हैं। ये जो सेक्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ आपको टेंडर के बगल में एडमिशन लॉगिन वाला सेक्शन आपको मिलती है। तो क्या करनी है, स्टूडेंट लॉगिन वाले सेक्शन पर इसे जब क्लिक करिएगा तो थोड़ा सा इसे स्क्रॉल करके यहाँ देख सकते हैं कि ये जो एप्लीकेशन फॉर PAT 2023 मिलेगा, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देनी है। तो जैसे दोस्तों यहाँ आप क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ क्या मांगेगा, एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड। तो वो कहाँ से पहले बनानी पड़ेगी, तो कहाँ से आप बना पाएंगे तो देख सकते हैं। यहाँ जब आइएगा तो जनरल यानी कि ग्रेजुएशन, उसके बाद वोकेशनल कोर्स है, उसके बाद अगर पीजी किए हैं तो पीजी, उसके बाद अप्लाई फॉर PAT और एलएलबी कोर्स के लिए अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं, स्टूडेंट लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करनी है कि अप्लाई फॉर PAT, जैसे आप इस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ PAT के लिए कौन कौन सा सब्जेक्ट पर आप अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ मेंशन किया गया है, उसी के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी में बात करते हैं कि जैसे यहाँ आता है कंटिन्यू, इस पर आपको क्लिक कर देनी है। तो दोस्तों आपको पता चल गया कि कितने मास्टर डिग्री कितने साल की होती है, वो आप करने के बाद जो है सो PhD कर सकते हैं, और PhD कितनी साल के कोर्स होती है इसके बारे में मैं पूरी जानकारी दे दिया। अब बात करते हैं फी कितना लगा उसके बारे में भी आपको जानकारी मिल गई, ऑनलाइन कैसे करना है उसके बारे में भी आपको जानकारी मिल रही है। तो यहाँ आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देनी है। तो जिस तरह से कंटिन्यू पर क्लिक करिएगा तो यहाँ आपको कैटेगरी चुना हुआ रहेगा, PhD programme चुना हुआ प्रीवियस ईयर्स में। यहाँ जैसे आप सेलेक्ट करिएगा तो प्रीवियस ईयर्स आप देख सकते हैं कि मैंने बताया भी कि MA, MSc या MCom। और जब हम लोग BA के लिए ऑनलाइन करते हैं यानी UG के लिए, तो वहाँ हम लोग का सेलेक्ट आता है IA, ISC और ICOM। उसी तरह से यहाँ आपको सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन देता है। तो MA पर सेलेक्ट कर लेते हैं। और पिछले में आप कोर्स क्या रखे थे, PAT। मैं रखना क्या चाहता हूँ, PAT। Mobile number पर OTP send करिएगा, मोबाइल नंबर डाल के OTP send करिएगा, OTP आगे सबमिट करिएगा तो आपको डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे जितना मैट्रिक से लेके आप जब मास्टर डिग्री किए हैं वहां तक आपको इसमें डॉक्यूमेंट अपलोड करनी पड़ेगी। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद जो Munger University में चलाए जा रहे हैं सिर्फ एक ही college RD and DJ college Munger University के कैंपस में ही PhD का एडमिशन लेंगे। और उसके बाद Munger University के अगल जिले के अंदर में एक दो PhD की क्लास होती है, वहां से शुरुआत कर सकते हैं। उसके बाद LLB की क्लास तो Munger University में अकेश कॉलेज में चल रही है। इस तरह से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ आवश्यक शेयर करिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हमें दें इजाजत, अपना रखें ख्याल, टेक केयर, बाय बाय।